तो हेलो गाइस, स्वागत है prem ka rasoi and tips में। आप सब कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग अच्छा हो, स्वस्थ हो। इसी के साथ हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज हम जा रहे हैं बनाने दीपावली स्पेशल खोआ रसमलाई। वो भी देखिएगा, बहुत अलग तरीका से हम बनाएंगे। आप पूरा वीडियो देखिएगा, उसके बाद समझ में आएगा। ये हमने पतीला में एक के जी दूध लिया है, ये रात का हमारा बचा हुआ है। उसी में हम अमूल का दूध एक पैकेट डाल देते हैं। हमारा ये डेढ़ के जी दूध है। हम इसको खौलने तक इंतज़ार करेंगे। ये एक पैकेट दूध है 500 ग्राम, इसको हम आगे इस्तेमाल करेंगे। इसको एक दो सेकंड चला लेना है। चलाने के बाद खोलने का इंतज़ार करेंगे। हमारा दूध खौल गया है। इसमें हम विनेगर डाल के फाड़ेंगे। आप चाहे इसमें नींबू भी डाल सकते हैं। दो चम्मच के करीब में हम विनेगर डाल रहे हैं। ये बात ध्यान रखें कि गैस को तेज़ी रखना है। जब तक हमारा दूध फटे ना, तब तक ये धीरे धीरे चलाते रहना है। हमारा अभी दूध फटा नहीं है। आप चाहे तो इसमें नींबू डाल सकते हैं, नींबू से फाड़ सकते हैं। हमारा विनेगर थोड़ा कम लग रहा है और दो चम्मच के करीब में हम डाल लेते हैं। इसको चलाते हुए पनीर को निकालना है। हमारा दूध में से पनीर निकल गया है, देख सकते हैं कितना अच्छा से निकल गया है। देख सकते हैं हमारा कितना बढ़िया निकल गया है दूध में से पनीर। हम गैस को बंद कर देते हैं। एक बड़ा छलनी ले लेते हैं, उस पर कपड़ा बिछा लेंगे। ध्यान रहे इसमें वाइटे कपड़ा रखना है। आप चाहे तो मार्केट से पनीर लेके बना सकते हैं, लेकिन हम घर पे फ्रेश पनीर निकाल रहे हैं। इस तरह से पनीर को निकाल लेना है। 10-15 मिनट इसको ऐसी मोड़ के रख देना है, ठंडा होने के लिए इंतज़ार करेंगे। जब हमारा ठंडा हो जाएगा तो इसको हम तरहत्थी के मदद से मसलेंगे। हमारा ठंडा हो गया है।
इसको ख़ास बात एक ध्यान रखिएगा, इसको जितने हम मसलेंगे उतना ही इसको रसमलाई अच्छा बनेगा। मेन इसका यही होता है प्रोसीजर। कम से कम 10 से 15 मिनट तक इसको मसलना होता है। जब तक हम अच्छा से इसको मसलेंगे नहीं, हमारा खोआ रसमलाई बढ़िया नहीं बनेगा। आप लोग भी बनाइएगा, खाइएगा और कमेंट करके बताइएगा कि हमें खोआ रसमलाई कैसा लगा। हाथ वाला तरीका हम इसलिए बताए हैं कि सभी के पास मिक्सी नहीं रहता है। हम आप लोग को एक दूसरा तरीका बताएंगे। आप लोग के पास जैसे टाइम ना रहे, जल्दी बनाना हो तो आप कैसे जल्दी बना सकते हैं। तब तक इसको थोड़ा अच्छा से हम तैयार कर लेते हैं। जिस तरह से हम गूंद रहे हैं इसी तरह से आटा के तरह मसलना है इसको। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा फुटका है इसमें, अभी मिठाई हमारा ये नहीं बनेगा। तो चलिए हम आपको आसान तरीका बता रहे हैं। तो आपके पास मिक्सी हो तो मिक्सी के जार ले, मिक्सी के जार में डाल के एक से डेढ़ मिनट तक ग्राइंड कर ले। देख सकते हैं हम डाल के आपको ग्राइंड करके दिखाएंगे। ये बहुत अच्छा से ग्राइंड हो जाता है इसमें, इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं लगता है। देख सकते हैं हमारा एक से डेढ़ मिनट हो गया है। अब इसमें हम चीनी डालेंगे। वो चीनी जैसे पाउडर होता है वो डालना है, इसमें मोटा चीनी नहीं डालना है। आप चाहे तो मिक्सी में पीस के चीनी डाल सकते हैं, सिलवाटा हो जो भी आपके पास पीसने वाला हो उससे पीस के आप डाल सकते हैं। हम एक चम्मच डाले हैं, आपके पास जैसा पनीर हो उस हिसाब से डाल सकते हैं। एक बात को ध्यान रखें, बेकिंग सोडा ज़रूर डालना है, छोटी स्पून डालना है। हम डालना दिखाए नहीं आपको, भूल गए थे। अब इस तरह से लोइया सारे को बना लेना है। हमारे सारे लोइया बन गया है। अब हम गैस पे एक पतीला बैठाएंगे, उस पे बड़ा गिलास से दो गिलास हम पानी डालेंगे। ये पानी खौलने का हम इंतज़ार करेंगे। तब तक हम दूसरा तरफ गैस पे एक और पतीला बैठा लेते हैं। उस पे जो हम 500 ग्राम के आप पैकेट दिखाए थे दूध का, वो हम डाल देंगे।
इसको तब तक पकाना है, हमारा 500 ग्राम दूध है, ये हमारा अढ़ाई सौ ग्राम हो जाएगा। अब आपके पास जैसे एक के जी दूध होगा तो उसको आधा के जी दूध जरा के करना है। तब तक हम दूसरा तरफ़ गैस पे पानी बैठाए थे, वो देख लेते हैं हमारा पानी गर्म हुआ है कि नहीं। हमारा पानी गर्म हो गया है। अब इसमें हम जितना मिठाई के गोले बनाए थे, वो सारे मिठाई के गोले डाल देना है। जैसे कि हम डाल रहे हैं, इस तरह से एक एक करके आपको डालना है। गैस के फ्लेम तेज़ रखना है। सारे मिठाई के गोले हमने डाल दिया है। अब इसमें हम थोड़ा फ्रूट कलर डालेंगे। वो भी ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी एक चुटकी के बराबर डालना है, जैसे देख सकते हैं हम थोड़ी सी डाले हैं इसमें। आप चाहे स्किप भी कर सकते हैं। हम दिखाते हैं, यही है हमारा फ़ूड कलर। गैस के फ्लेम तेज़ रहते हुए इसको ढक देना है। तब तक हम दूसरे तरफ़ दूध बैठाए हैं, इसको चला लेते हैं। इसमें हम तीन चार इलायची डालेंगे। इसको हम कूच के डालेंगे। आपको चाहे इलायची पाउडर होगा तो वो डाल सकते हैं। आधा स्पून। खौलते हुए दूध में हम थोड़ा सा केसर डाल देंगे। केसर डालने के बाद इसको धीरे धीरे चलाते रहना है। एक एक मिनट पे इसको चलाते रहना है। नहीं तो नीचे ये बैठ जाएगा, जैसे ये गाढ़ा होता जाएगा वैसे नीचे बैठता जाएगा। गैस की फ्लेम तेज़ी रखना है। तब तक हम मिठाई बैठाए इसको देख लेते हैं। ये भी देखो कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है, लेकिन अभी हमारा लगता है कि पका नहीं है। अभी अच्छा से नहीं हुआ है। इसको भी 10 से 12 मिनट तक पकाना होता है। थोड़ा और ढक देते हैं इसको। 10 से 12 मिनट अभी नहीं हुआ है हमारा। ये हमने चीनी लिया है। आप ये हम कटोरी से आधा कटोरी लिए हैं, आप अपना हिसाब से ले सकते हैं। जैसे कि हमारा 500 ग्राम दूध है तो हमारा अढ़ाई सौ ग्राम हमने चीनी लिया है। उसी हिसाब से आप जितना दूध हो उस हिसाब से चीनी डाल सकते हैं। चीनी डाल के इसको मिला लेना है।
हम इसमें कस्टर्ड पाउडर डालेंगे एक चम्मच के करीब में। ये ज़रूरी नहीं है, आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन हम थोड़ा गाढ़ा होने के लिए डाल रहे हैं। आप अगर नहीं डालेंगे तो दूध में पकाइए, वो भी बहुत टेस्ट लगता है। अगर आप कस्टर्ड पाउडर डालेंगे तो जो हम डालें इस तरह से नहीं डालना है। दूसरा बाउल में ठंडा दूध ले, एक चम्मच कस्टर्ड ले, उसको अच्छे से मिला के तब इसको डाल दे इसमें। डालने के बाद एक मिनट तक ऐसे चलाते रहना है। जिस तरह से हमारा गाढ़ा हो गया है, इसी तरह से गाढ़ा होना चाहिए। हमारा गाढ़ा हो गया है, ये बन के हमारा तैयार हो गया है। हम गैस को बंद कर देते हैं। हमारी मिठाई देखते हैं वो भी तैयार हुआ है कि नहीं। ये भी हमारा तैयार हो गया है, इसको भी गैस बंद कर देते हैं। जब छेना की मिठाई बन के तैयार हो जाता है तो इसको ठंडा कर लेना है पाँच सात मिनट के लिए। जब हमारा ठंडा हो जाता है तो छनौटा का मदद से चाहे हाथ से एक एक करके पानी निचोड़ के खोआ रसमलाई में डाल देना है। गाइस, आप लोग ज़रूर बनाइएगा, खाइएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि हमारा ये रसमलाई कैसा लगा। पसंद आएगा तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए हम मिलते हैं अगला वीडियो में। Bye bye.